दोस्तों, अगर आपको इमरजेंसी में एक हज़ार रुपए से लेकर दस हज़ार रुपए के बीच में कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ गई है और इसी चक्कर में अभी तक आप यूट्यूब पर काफ़ी सारे वीडियो देख चुके हो, यहाँ तक कि आप यूट्यूब पर वीडियो देखकर काफ़ी सारे एप्लीकेशन के अंदर लोन अप्लाई भी कर चुके हो, लेकिन दोस्तों, जितनी भी बार आप किसी भी लोन एप्लीकेशन के अंदर लोन अप्लाई कर रहे हो, हर बार आपका लोन डिसअप्रूव हो जा रहा है मतलब कि आपको किसी भी एप्लीकेशन से लोन नहीं मिल पा रहा है। तो दोस्तों, आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको जिस लोन एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ, अगर आप इस एप्लीकेशन के अंदर लोन अप्लाई करोगे तो भाई मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपका लोन सिर्फ़ और सिर्फ़ पाँच से दस मिनट के अंदर ही अप्रूव कर दिया जाएगा और जो भी आपके लोन का पैसा होगा, वो आपके बैंक अकाउंट में सिर्फ़ पाँच से दस मिनट के अंदर ही ट्रांसफ़र भी कर दिया जाएगा। और तो और दोस्तों, इस एप्लीकेशन की सबसे अच्छी बात यह है कि इस एप्लीकेशन से लोन लेने के लिए आपको किसी भी एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए, एक पैन कार्ड होना चाहिए और एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, जो कि भाई आज के डेट में हर किसी के पास होता है। यहाँ तक कि दोस्तों, अगर आपके पास कोई बिज़नेस भी नहीं है और ना ही आप कहीं पर कोई जॉब वगैरह करते हो और आपका सिबिल स्कोर भी काफ़ी ज़्यादा खराब है, तब भी यह एप्लीकेशन बिना किसी बैंक स्टेटमेंट के और बिना किसी इनकम प्रूफ के सिर्फ़ और सिर्फ़ आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेसिस पर आपको काफ़ी आसानी के साथ लोन दे देगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन भाई वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले मैं आपको अपना प्रूफ दिखा दूँ, ताकि दोस्तों आपको यकीन हो जाए कि जिस एप्लीकेशन के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ, यह एप्लीकेशन सच में लोन देता भी है या फिर मैं ऐसे ही वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों आपको तो पता ही होगा कि जब भी हम किसी भी लोन एप्लीकेशन के अंदर लोन अप्लाई करते हैं और जब हमारा लोन अप्रूव हो जाता है तो हमारे फ़ोन में उस एप्लीकेशन की तरफ़ से एक लोन अप्रूवल का मैसेज सेंड किया जाता है। तो भाई आप यहाँ पर प्रूफ देख लो कि मैंने इस एप्लीकेशन से छह हज़ार रुपए का लोन अप्लाई किया था। और दोस्तों आप यकीन नहीं करोगे कि लोन अप्लाई करने के सिर्फ़ दो मिनट के अंदर ही इस एप्लीकेशन की तरफ़ से मेरे फ़ोन में मैसेज आ चुका है और इस मैसेज में बताया जा रहा है कि यहाँ पर मेरा लोन अप्रूव कर दिया गया है, जो कि आप यहाँ पर देख भी सकते हो। और आप इस मैसेज में ये भी देख सकते हो कि मैंने इस एप्लीकेशन के अंदर छह हज़ार रुपए का लोन अप्लाई किया था, जिसमें से प्रोसेसिंग फ़ीस और टैक्स वगैरह कट करके पाँच हज़ार आठ सौ सत्तासी रुपए मेरे बैंक अकाउंट में रिसीव भी हो चुके हैं। तो दोस्तों अगर आपको सच में पैसों की ज़रूरत है तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बहुत ही ध्यान से देखना और जैसे जैसे मैं इस वीडियो में लोन अप्लाई करूँगा, आप भी सेम टू सेम इसी तरीके से इस एप्लीकेशन के अंदर लोन अप्लाई करना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि आपको इस एप्लीकेशन के अंदर लोन अप्लाई कैसे करना है और उस पैसे को अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र करना है। तो भाई, इस एप्लीकेशन के अंदर लोन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना होगा। तो देखिए दोस्तों, इस एप्लीकेशन का नाम क्या है और इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कहाँ से करना है, ये मैं आपको आगे इस वीडियो के बीच में कहीं पर भी बता सकता हूँ। तो इसलिए आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर अंत तक बहुत ही ध्यान से देखना। तो चलिए दोस्तों, अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, जब आप इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करके ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको फ़र्स्ट टाइम कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर डालकर रजिस्टर करना होगा। तो यहाँ पर हम अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और फिर नीचे प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही मोबाइल नंबर डालकर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आपके इस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो आपको यहाँ पर ओटीपी डालकर नीचे नेक्स्ट कर देना है। अब देखिए यहाँ पर आपको साइन अप करने के लिए बोला जा रहा है। तो यहाँ पर आपको साइन इन विद गूगल पर क्लिक कर देना है।
अब जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जितने भी जीमेल आईडी होंगे वो यहाँ पर आपके सामने आ जाएंगे। तो यहाँ पर आप अपने जिस भी जीमेल आईडी से इसमें रजिस्टर करना चाहते हैं उसे यहाँ से सिलेक्ट करके इसमें रजिस्टर कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आप जितने भी लोन अमाउंट के लिए एलिजिबल रहेंगे वो सारा लोन अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मुझे दस हज़ार का, फिर इसके नीचे पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये का लोन अमाउंट मिल रहा है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप यहां से दस हज़ार रुपये के अंदर लोन लेंगे तो आपको यहां पर कोई भी इनकम प्रूफ वगैरह नहीं देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप वहीं दस हज़ार से ऊपर लोन लेंगे तो आपको यहाँ पर इनकम प्रूफ और बैंक का स्टेटमेंट वगैरह देना पड़ेगा। तो भाई अगर आपके पास कोई भी इनकम प्रूफ और बैंक का स्टेटमेंट वगैरह नहीं है और आप दस हज़ार रुपये के अंदर ही लोन लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ दस हज़ार के ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर इसके नीचे यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पर आपको कुछ परमिशन देना होगा। तो यहाँ पर आपसे परमिशन मांगा जा रहा है तो इन ऑप्शन को आपको एनेबल करके सारे परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको अपना कुछ पर्सनल डिटेल भरने के लिए बोला जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना है। तो अगर आप शादीशुदा है तो मैरिड, नहीं तो फिर सिंगल पर क्लिक करेंगे। अब देखिए इसके नीचे आपसे आपका एड्रेस पूछा जा रहा है, तो जो भी आपके आधार कार्ड में आपका एड्रेस होगा वही एड्रेस आपको यहाँ पर सेम टू सेम डाल देना है। और फिर इसके नीचे आपको अपने एरिया का पिन कोड नंबर डालना है। अब देखिए इसके नीचे आपसे आपका लैंग्वेज चूज करने के लिए बोला जा रहा है, तो आप जिस भी लैंग्वेज में इसे रखना चाहते हैं, जैसे कि हिंदी, इंग्लिश, तमिल, तेलुगु, मलयालम, जो भी आप अपना लैंग्वेज रखना चाहते हैं उसे यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। अब देखिए इसके नीचे आपसे पूछा जा रहा है कि जिस मोबाइल नंबर से आपने इस एप्लीकेशन में रजिस्टर किया है, क्या आप इस नंबर से ही अपना व्हाट्सएप यूज करते हैं? तो अगर आपका व्हाट्सएप इसी नंबर से है तो आपको यहाँ पर एस पर क्लिक करके नीचे वेरीफाई व्हाट्सएप पर क्लिक कर देना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपके व्हाट्सएप पर वेरिफिकेशन के लिए एक मैसेज भेजा जाएगा और इसके बाद आपका व्हाट्सएप भी यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। अब इसके नीचे इनके कुछ टर्म एंड कंडीशन आएंगे, तो आपको एक एक करके जितने भी टर्म एंड कंडीशन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं सबको टिक मार्क लगा देना है और फिर नीचे नेक्स्ट कर देना है। अब देखिए यहाँ पर आपसे आपके पैन कार्ड का डिटेल मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर आपको ऐड इन्फो पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड का नंबर डालना है और फिर इसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालकर नीचे सबमिट पर क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पर हमारा पैन कार्ड सक्सेसफुली वेरीफाई हो चुका है, तो यहाँ पर हम नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड को भी वेरीफाई करना होगा। तो देखिए यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड का नंबर डालना है और फिर इसके नीचे आपको अपने फादर का पूरा नाम डालना है और फिर इसके बाद आपको यहाँ पर अपने मदर का पूरा नाम डालना है और फिर यहाँ पर ये जो कैप्चा दिख रहा है आपको इस कैप्चा को सेम टू सेम यहाँ नीचे डाल देना है और फिर यहाँ इनके टर्म को एक्सेप्ट करके नीचे गेट ओटीपी पर क्लिक कर देना है। अब देखिए दोस्तों आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो आपको उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है और फिर नीचे सबमिट पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक छोटा सा वीडियो केवाईसी करना होगा, तो यहाँ पर आप अपना एक वीडियो अपलोड करेंगे। तो देखिए दोस्तों वीडियो में आपको ये बोलकर बताना है कि मैं इस एप्लीकेशन से लोन लेना चाहता हूँ और जितना भी लोन मैं इस एप्लीकेशन से लूंगा इस लोन को वापस करने की पूरी जिम्मेदारी मेरी है। बस आपको इतना ही अपने वीडियो में बोलना है और फिर अपने उस वीडियो को यहाँ पर अपलोड कर देना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना सेल्फी वीडियो अपलोड कर दिया है, तो अब हम यहाँ पर नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे।
अब दोस्तों यहाँ पर आपको रेफरेंस में अपने किसी दो फैमिली मेंबर का मोबाइल नंबर देना होगा। दोस्तों यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि रेफरेंस में आप जिसका भी मोबाइल नंबर डालेंगे, उनके पास ये लोग कॉल भी करते हैं। मतलब कि अगर आपने यहाँ से जो भी लोन लिया होगा, अगर आप उस लोन को टाइम से वापस नहीं करेंगे तो आप यहाँ पर रेफरेंस में जिसका भी मोबाइल नंबर दिए रहेंगे, उनके पास ये लोग बार बार कॉल करेंगे और उनसे कहा जाएगा कि आप इस लोन अमाउंट को रीपे करवाइए। तो इसलिए दोस्तों मैं कहूँगा कि आप यहाँ पर अपने फैमिली में किसी भी लेडीज़ का नंबर मत देना, आप यहाँ पर अपने भाई और फादर का नंबर दे देना। तो यहाँ पर आप जिसका भी नंबर देना चाह रहे हैं, उससे आपका क्या रिश्ता है वो सिलेक्ट करेंगे। फिर इसके नीचे उनका नाम डालेंगे और फिर इसके नीचे उनका मोबाइल नंबर डालेंगे और इसी तरीके से आपको नीचे दूसरा नंबर भी ऐड कर देना है और फिर यहाँ सबमिट पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा लोन सक्सेसफुली अप्लाई हो चुका है और यहाँ पर हमें बताया जा रहा है कि यहाँ पर आपके पैन कार्ड और आधार कार्ड को एक बार फिर से वेरीफाई करेंगे और आपके लोन को तेईस घंटे के अंदर अंदर ही अप्रूव कर दिया जाएगा। वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर लोन अप्रूवल का टाइम तेईस घंटे बताया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर आपको घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि अगर आपने यहाँ पर अपना सारा डिटेल सही सही डाला होगा तो यहाँ पर आपका लोन सिर्फ और सिर्फ पंद्रह मिनट के अंदर ही अप्रूव कर दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम थोड़ी देर वेट कर लेते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने सिर्फ 15 मिनट वेट करने के बाद जब दोबारा इस एप्लीकेशन को ओपन किया तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने दस हज़ार का लोन अप्लाई किया था, जिसमें कि मेरे आधार कार्ड और पैन कार्ड को वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर मुझे चार हज़ार रुपए का लोन अप्रूव किया गया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको चार हज़ार रुपए से ज़्यादा या फिर चार हज़ार रुपए से कम का भी लोन देखने को मिल सकता है। तो अगर आप अपने इस लोन अमाउंट को अपने बैंक अकाउंट में लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ गेट मनी पर क्लिक कर देना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप इस चार हज़ार में से कितने रुपए का लोन लेना चाहते हैं। जैसे कि अगर आप दो हज़ार रुपए लेना चाहते हैं तो दो हज़ार सेलेक्ट करेंगे, लेकिन अगर आप पूरे के पूरे चार हज़ार रुपए लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर चार हज़ार सेलेक्ट करना है। और फिर देखिए नीचे आपको बताया जा रहा है कि ये जो लोन आपको दिया जा रहा है ये केवल एक महीने के लिए ही है, मतलब कि इस लोन को आपको एक महीने के अंदर अंदर ही वापस कर देना है। तो अगर आप इस लोन को लेना चाहते हो तो नीचे यहाँ चूज अमाउंट पर क्लिक करेंगे और इसके बाद अपने बैंक अकाउंट का नंबर और आईएफएससी कोड वगैरह डालकर इसमें अपना बैंक अकाउंट ऐड कर देंगे। अब दोस्तों जब आप यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट ऐड कर देंगे तो ये जो लोन अमाउंट होगा वो आपके बैंक अकाउंट में कुछ ही टाइम के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये था इस एप्लीकेशन से लोन लेने का कंप्लीट प्रोसेस। तो भाई अब बात करते हैं कि इस एप्लीकेशन का नाम क्या है और इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कहाँ से करना है। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने फोन के अंदर गूगल क्रोम ओपन कर लेना है और फिर गूगल क्रोम पे आपको लिखना है F O X C I N, फिर इसके बाद स्पेस देना है और फिर सी ओ एम लिखना है। दोस्तों जिस तरीके से मैं सर्च कर रहा हूँ आपको भी सेम टू सेम इसी तरीके से सर्च करना है। आप इसे ध्यान से देख लो, आपको यहाँ पर एक भी स्पेलिंग में मिस्टेक नहीं करना है, वरना भाई आप किसी और वेबसाइट पर चले जाओगे। आपको यहाँ पर F O X C I N space देकर सी ओ एम लिखना है और फिर सर्च कर देना है। अब दोस्तों जब आप इसे लिखकर सर्च करोगे तो यहाँ पर आपके सामने जो भी पहला वाला वेबसाइट आएगा, आपको सिंपली इस फर्स्ट वाले वेबसाइट पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। अब देखिए दोस्तों जब ये वेबसाइट ओपन होगा तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा।
तो यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपको ये जो सर्च का आइकन दिख रहा है, सिंपली आपको इस सर्च वाले आइकन पर क्लिक करना है और फिर इसमें आपको लिखना है लोन फाइव। अब दोस्तों जब आप इसमें लोन फाइव लिखकर सर्च करोगे तो यहाँ पर आपको ये जो फोटो दिख रहा है, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना है। अब जब आप यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको एक इंस्टॉल का बटन दिखाई देगा। तो यहाँ से आपको इंस्टॉल के बटन पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है और फिर से यहाँ से ओपन कर लेना है। और जिस तरीके से मैंने आगे वीडियो में लोन अप्लाई करके दिखाया है, आपको भी सेम टू सेम इसी तरीके से इस एप्लीकेशन के अंदर लोन अप्लाई करना है। दोस्तों मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से इस एप्लीकेशन के अंदर लोन अप्लाई करोगे तो आपका लोन सिर्फ और सिर्फ पाँच से दस मिनट के अंदर ही अप्रूव कर दिया जाएगा और जो भी आपके लोन का पैसा होगा वो आपके बैंक अकाउंट में सिर्फ पाँच से दस मिनट के अंदर ही ट्रांसफर भी कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये था इस एप्लीकेशन से लोन लेने का कंप्लीट प्रोसेस। तो भाई अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।